हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग सिविल इंगिनियरिंग के एक और एक इंपोर्टेंट टॉपिक टाइपस ऑफ फाउंडेशन के बारे में हम लोग बात करेंगे दोस्तों फाउंडेशन क्या है फाउंडेशन का काम क्या है और इसका टाइप क्या क्या है इसके बारे में हम लोग इस लेशन में टीटेल्स में हम लोग बात करेंगे तो दोस्तो इस lesson को अंतक देखिए यह आप लोगे लिए बहुत ही helpful रहेगा ओके दोस्तो बिना देर किये start करते हैं इस video को दोस्तो पहला जो बात है what is a foundation in construction foundation क्या है foundation is the lowest part of the building or the civil structure that is in direct contact with the soil which transfer the load from the structure to the soil sample कोई भी civil structure और कोई भी building का एकदम नीचे का जो हिस्सा है जो क्या करता है जो super structure है उसका load को transfer करता है जमीन पे इसको हम लोग क्या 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 है foundation अब दोस्तो types of foundation क्या क्या है दोस्तो foundation दो तरीके की होता है एक तो होता है आपका shallow foundation और दूसरा है आपका deep foundation अब दोस्तो shallow foundation क्या है दोस्तों इधर आप लोग एक image देख पा रहे हैं अब देख पा रहे हैं कि load उपर से लग रहा है इस foundation के उपर यह है आपका column और नीचे है आपका foundation तो दोस्तों column के सारे जो load आ हो रहा है वो foundation के सारे soil में a load transfer हो रहा है ओके तो दोस्तों एह है आपका ground level GL अब ground level से देखिए जो foundation है इसका जो नीचे का जो हिस्सा है और this portion है इस distance को हम लोग क्या कह रहे है depth of foundation इसको हम लोग denote करते हैं def से और दोस्तों यह है आपका देखिए width of foundation इसको हम लोग denote करते हैं bf से दोस्तों depth of foundation by width of foundation less than equals to one अगर होगा तब उसको हम लोग कहेंगे क्या shallow foundation अब दोस्तों हम लोग classify करेंगे shallow foundation को अब दोस्तों पहले हम लोग बात कर लेते हैं spread footing type of shallow foundation used to support a wall और column wall और column को support करने के लिए इस तरीके का foundation हम लोग बनाते हैं it may be continuous और isolated continuous भी हो सकता है और अलग-अलग से हम लोग इसको बना सकते है isolated footing जो है वह आपका square shape में हो सकता है circular shape में भी हो सकता है या rectangular shape में अब आपका हो सकता है अब दोस्तों बात करते हैं strap footing a strap footing consist of two or more spread footing connected a beam called strap तो दोस्तों आप लोग देख पने हैं दो spread footing एक बीम से connect किया गया हुआ है इस बीम को हम लोग कहते हैं strap used where the distance between the column is so great दोनों चो कॉलम में इसके अंदर distance ज्यादा हो जाता है तब हम लोग इस तरीके के footing को हम लोग यूज करते हैं अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं combine footing के बारे में combine footing is provided when the column are close together and separate footing would overlap अगर दोस्तों दोनों कॉलम देखे पास-पास है अगर हम लोग अलग-अलग से अगर footing बनाएंगे तो दोस्तों क्या होगा यह overlap कर जाएगा एक दूसरे को उपर ओके तो दोस्तों इसलिए हम लोग क्या कर देते हैं combine footing इसको हटने के लिए हम लोग कर देते हैं combine footing ओके इट में भी rectangular से जैसे कि आप इधर देख पाई rectangular और trapezoidal से में भी आपका बन सकता है अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं raft और mat foundation raft foundation are used in situation when the load transmitted by the column are so heavy जो दोस्तों column है उसके सारे जो load आ रहा है बहुत ही ज्यादा heavy है ओके और the reliable pressure so small that individual footing would cover more than about one half of the area okay so दोस्तों पहला अगर क्या अगर जो column के सारे जो load आ रहा है वह बहुत ही heavy है इसलिए भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं और दूसरा है कि जो column के सारे जो load आ रहा है इतना कम है कि अगर हम लोग अलग से इसके लिए footing बनाएंगे तो इसके लिए बहुत ज्यादा एरिया इसका एरिया इसके हाप एरिया से भी ज्यादा हो जाएगा इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे रैप्ट और mat foundation basically क्या होता है देखिए जो निचे का हिस्सा है एक पूरा slab की तरह होता है उसके उपर से हम लोग क्या करते हैं column खड़े करते हैं अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं deep foundation a deep foundation is a type of foundation in which the depth of the foundation is placed at deeper depth below the ground level the depth of the foundation is much greater than its width okay so दोस्तों देख पा रहे हैं depth of foundation बहुत ही ज़्यादा है और width of foundation बहुत कम है अब देखिए दोस्तों depth of foundation और BF का जो ratio है यह आपका greater than 15 होगा तब हम लोग इसको कहेंगे क्या deep foundation कि अब दोस्तों बात करते हैं classification of deep foundation दोस्तों deep foundation को हम लोग further pile foundation and oil foundation में हम लोग divide कर सकते हैं तो दोस्तों एक-एक के बारे में हम लोग अच्छे से जानेंगे तो दोस्तों पहला जो है आपका pile foundation are generally used when simple spread foundation at the suitable depth is not possible either because the strata required bearing capacity is available at a greater depth दोस्तों अगर हम लोग spread footing कर रहे हैं और spread foundation कर रहे हैं और देखिए यह जो level है इसमें आपका जो load आ रहा है इसको ब्यार नहीं कर सकता है इसका ब्यारिंग capacity उतना नहीं है तो हम लोग को greater depth में जाना पड़ेगा कब तक जाएंगे जहां जहां पर हम लोग को एक solid rock solid हम लोग को strata मिल जाए जो required bearing capacity provide कर पाए ओके तो दोस्तों यह आपका pile foundation और दोस्तों pile foundation में जो surface area हो भी जादा होता है इसके बज़े से देखिए जो friction लगता है friction के बज़े आपका required bearing capacity मिल जाता है अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं peer foundation they are somewhat similar to pile foundation pile foundation के similar ही है but are typically larger in area than piles और इसका जो area है pile से ज़्यादा होता है used in situation where the loads to be transmitted are heavier than the loads that can be accomplished by piles तो दोस्तों बात करते हैं oil foundation a oil is a large hollow open-ended structure in which excavation and casting continues till it sink to prescribe depth commonly provide under bridge and pires दोस्तों आप लोग देख पर हैं bridge के जो pires है इसमें हम लोग यूज करते हैं इस तरीके के foundation को oil foundation ओके तो दोस्तों यह है आपका पायर और देखे हम लोग oil foundation बनाये हैं और इधर देखे sand filling कर दिये इसके अंदर और देखे इधर है आपका एक RCC slab अब दोस्तों बात करते हैं cason foundation cason is a water tight structure made of wood steel और reinforced concrete which excavate for the foundation of bridge and pires दोस्तों इसको भी हम लोग यूज करते हैं bridge और pire इस case में हम लोग यूज करते हैं तो दोस्तों यह आपका हो गया है different types of foundation के बारे में बात तो दोस्तों इधर हम लोग पढ़े pile foundation and cason foundation अब देखे different different type का piles होता है और cason भी आपका different different types का होता है तो दोस्तों इसको बताने के लिए मैं एक दूसरा video lesson लाओंगा ओके तो इस lesson में इतना है hope you understand this video if you understand then like this video and share with your friends and thanks for watching दोस्तों मिलते हैं अगले video चसके बारे भारे, दोस्तों दूसा लोस्तों मुतरवित सभीज K new इए आशचißt कि वड़ए माझन Snग Chief 2010 बारे, दिर्वित्व ror भ्वड के यद्वोस aextन। झाल झाल